Hello, welcome to my YouTube channel. जैसा कि मैंने एक सीरीज़ स्टार्ट की थी रिवीजन और MCQ की, तो आज हम उसका जो सेकंड लेक्चर मैं अपलोड करने जा रहा हूँ। आज का जो टॉपिक हमारा रहेगा वो रहेगा Significant figures के ऊपर। सबसे पहले तो हम रिवाइज़ करेंगे Significant figures होता क्या है, then फिर हम उसके MCQs के ऊपर आ जाएंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। जिन स्टूडेंट्स ने 11th class अच्छे से नहीं पढ़ी है उनके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। Because मैंने इस सीरीज़ का नाम रखा है क्विक रिवीजन। हम कोशिश करेंगे फाइव टू सिक्स मिनट हर टॉपिक को अच्छे से क्लियर करें, हर टॉपिक को समझें और फिर उसके ऊपर हम MCQ करना स्टार्ट करें। तो बच्चे आज जो हम डिस्कस करेंगे वो Significant figures के ऊपर रहेगा। अब ये वीडियो ना कि सिर्फ 11th class के लिए इंपॉर्टेंट है, बट जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, जैसे जेके बोस के एग्ज़ाम्स बच्चों के होने हैं, सीबीएसई हो गया, अदर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हो गए, जैसे हमारे पास एफए का एग्ज़ाम होगा, नीट का है, जेई मेंस का है, एनडीए का भी होगा जो एग्ज़ाम, उसके लिए भी ये वीडियो हेल्पफुल है। एसएससी के एग्ज़ाम्स हमारे पास हो गए, तो सब के लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहने वाली है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक। ओके, तो सबसे पहले हम ये समझना चाहते हैं कि what is significant figures. Significant figure हमारे पास होता क्या है? तो Significant figures क्या है? The significant figures are normally those digits. सबसे पहला वर्ड आपने याद रखना है कि Significant figures और कुछ नहीं होता बट डिजिट्स होते हैं। अब वो कौन से डिजिट होते हैं? In a measured quantity which are known reliably plus one additional digit that is uncertain. तो Significant figures के अंदर दो इंपॉर्टेंट वर्ड्स यूज़ हुए हैं, रिलायबल क्या होता है और अनसर्टन क्या होता है। अब इन्हीं दो वर्ड से मिलकर बनते हैं हमारे Significant figures, मिलकर हमारे बनते हैं। तो Significant figures में हमने याद रखना है कि ये दो चीज़ें इसमें होती हैं, दो डिजिट्स होते हैं, एक होता है अनसर्टन डिजिट, एक होता है रिलायबल डिजिट। इन दोनों को जोड़ दो तो हमारे पास Significant figures कहलाती हैं। अब Significant figures हमारे पास क्या है? डिजिट्स होते हैं। अब एग्जांपल के तौर पर जैसे 1.62 है हमारे पास, अब इसमें रिलायबल कौन है और अनसर्टन कौन है? तो मैं अगर आपको बताऊं 1 और 6 जो है हमारे पास, 1 एंड 6 ये हमारे पास रिलायबल डिजिट होंगे। इनके अकरेंस का हमें पक्का कॉन्फिडेंस है, 100% हमें पता है कि इन्होंने अकर करना ही करना होता है। बट जो अनसर्टन है टू, टू is uncertain, उसके बारे में हम कुछ कह नहीं सकते। बट इन दोनों का कम्बिनेशन, रिलायबल प्लस अनसर्टन का कम्बिनेशन हमारे पास Significant figures बन जाता है। आप सिंपली डेफिनेशन याद रखिए, बाकी काम मेरे पे छोड़िए, मैं आपको समझाऊंगा हम फाइंड कैसे करते हैं। एग्जाम में आपको सिर्फ ये आएगा कि आप फाइंड करिए Significant figures को। तो जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मेरे पास है 1.62, तो आपको मैं बता दूं इसमें तीन Significant figures हैं। आप सोच रहे हो कि कैसे ये तीन आए, मैं हूं, मैं आपको बताऊंगा कैसे ये तीन आते हैं। अभी ये सरप्राइज़ है आपके लिए कि इसमें तीन, आप सोच रहे हो कि 1 भी है, 6 भी है, 2, तो तीन डिजिट्स है, तीन Significant figures हैं, सोच सकते हो, आपका सोचना गलत नहीं है। बट इसके कुछ रूल्स हैं हमारे पास, तो हम उस रूल्स को फॉलो करेंगे, वही रूल्स हमें बताएंगे कि हम कैसे Significant figures को फाइंड करते हैं।
तो रूल्स आगे हमारे पास, rules for finding significant figures. तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं रूल नंबर वन, जो कहता है all non zero digits are significants. अगर आपके पास कोई भी वैल्यू होगी उसमें जितने भी नॉन जीरो डिजिट्स होंगे, नॉन जीरो क्या होता है, जीरो को छोड़ के बाकी सारे। अभी जीरो को छोड़ के क्या वन टू थ्री सो वन जो मर्जी डिजिट लेते रहो वो सारे के सारे नॉन जीरो डिजिट होते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पर है जैसे थर्टीन पॉइंट सेवन फाइव, तो इसमें कोई भी ज़ीरो नहीं है, तो ये हमारे पास कितने सिग्निफिकेंट होते हैं, सारे नॉन डिजिट, वन भी नॉन ज़ीरो है, वन तो ज़ीरो नहीं होता ना, थ्री भी नॉन ज़ीरो है, सेवन भी नॉन ज़ीरो, फाइव भी non zero, this is all non zero digits, this is all significant. तो four significant figures. Rule number one ये कहता है कि जितने भी नॉन ज़ीरो डिजिट्स होते हैं वो सारे के सारे सिग्निफिकेंट होते हैं। I hope कि ये आपको फर्स्ट रूल क्लियर हो गया होगा। अभी आप जहाँ पर भी देखोगे, जहाँ पर भी आपको नॉन ज़ीरो डिजिट दिखेंगे, आपने फ़ौरन कहना है ये सारे के सारे सिग्निफिकेंट होने वाले हैं। नेक्स्ट रूल जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है, हम आगे आस्ता आस्ता बढ़ेंगे, रूल्स अच्छे अच्छे रूल्स आने वाले हैं, आप बस सब्र कीजिए। और दूसरा रूल आपके पास ये है ऑल ज़ीरो, अब ज़ीरो की बात होने वाली है, वो ज़ीरो जो दो नॉन ज़ीरो डिजिट्स के बीच में होंगे उनको हम सिग्निफिकेंट में काउंट करते हैं। पहला था जितने भी नॉन ज़ीरो डिजिट हैं वो सिग्निफिकेंट होते हैं। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या ख्याल है ज़ीरोज़ के बारे में, तो हमने कहा अगर आप ऐसा करते हैं, आप ज़ीरोज़ को दो नॉन ज़ीरो डिजिट्स के बीच में आ, ऐसे प्लेस कर देते हैं, वो हमारे पास सिग्निफिकेंट कहलाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे ये है वन और सेवन के बीच में हमारे पास ज़ीरो आ गए, वन भी नॉन ज़ीरो, सेवन भी नॉन ज़ीरो, इसके बीच में जो ज़ीरोज़ लाई कर रहे हैं वो सारे के सारे सिग्निफिकेंट होंगे। अच्छा मुझे बताइए इसके बारे में क्या ख्याल है, ये एक ज़ीरो लाई करता है दो नॉन ज़ीरो डिजिट्स के बीच में, क्या ये वाला ज़ीरो काउंट होगा? तो yes it is also countable, ये भी हमारे पास सिग्निफिकेंट फिगर्स में काउंट होने वाला है। अच्छा इसके बारे में क्या ख्याल है? तो बच्चे अभी तक हमने इसका कोई रूल तो नहीं ना पढ़ा, अभी तक आप ये कह सकते हो सर हमने रूल नहीं पढ़ा कि इस ज़ीरो के बारे में आपका क्या ख्याल है, तो फिलहाल हम इसको नॉन सिग्निफिकेंट मानकर चल रहे हैं। Because मैंने सिर्फ आपको ये बताया है, एक तो नॉन ज़ीरो डिजिट्स के बाद हमने किया, दूसरा हमने ये कहा है zero between two non zero digit के बीच में अगर हम ऐसा कहते उस वक्त इस ज़ीरो को हम कह सकते थे ये सिग्निफिकेंट है। बट इसके बारे में अभी तो हमें कुछ पता नहीं, पता चलेगा बच्चा, आगे चलिए तो सही, सब्र कीजिए तो सही, सब पता चल जाएगा। Rule number third very important, कहते हैं all the zeros to the right of non zero digits are non significants. Very important rule कहता है किसी भी नॉन जीरो डिजिट के right side, right side, right side non zero digit अगर जीरो डिजिट होगा तो वो सिग्निफिकेंट नहीं होगा। एग्जाम्पल है जैसे पैंतालीस सौ है, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, फाइव के right side, five is non zero digit, इसके राइट साइड जितने भी बच्चे जीरोज़ हैं वो सारे के सारे नॉन सिग्निफिकेंट होंगे। तो it means forty five is Four and five non zero digit, this are only two significant figures. अब आपको यहाँ पर एक एक्सेप्शंस देखने को भी मिलेगा। यहाँ पर आपने याद ये रखना है कि रूल ये कहता है कि जितने भी राइट साइड पे, अब राइट का मतलब ये वाली साइड होगी ना, तो नंबर के नॉन ज़ीरो डिजिट के राइट साइड जो ज़ीरोज़ होंगे वो हमारे पास नॉन सिग्निफिकेंट होंगे। अब यहाँ पर एक माइंड में एक पॉइंट आ गया, आपके पॉइंट आपके माइंड में आया ये नहीं आया, बट मेरे माइंड में ये पॉइंट आया कि आपको ऐसा लग सकता है ये ज़ीरोज़ जो हैं ये कैसे यहाँ पर नॉन सिग्निफिकेंट हो गए। तो याद करिए रूल नंबर सेकंड क्या कहता था, ज़ीरोज़ कब सिग्निफिकेंट होते हैं, जब दो नॉन ज़ीरो डिजिट्स के बीच में होते हैं। ये वाले ज़ीरोज़ तो बच्चे को बॉन्ड नहीं हुए ना, ये ज़ीरोज़ आज़ाद हैं, इनके आगे कोई नॉन ज़ीरो डिजिट नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर ये नॉन सिग्निफिकेंट हो चुके हैं। एक्सेप्शंस ये है कि उस वक्त हम ज़ीरो को सिग्निफिकेंट मान लेते हैं अगर कोई वैल्यू हमारे पास मेज़रमेंट से आई है। मान लो आपने मेज़र किया कि आ, आ, हम अगर बात करते हैं कोई डिस्टेंस हम मेज़र करते हैं दिल्ली टू मुंबई, अगर हम कहते हैं दिल्ली टू मुंबई, हम let us suppose करते हैं कि मैं कहता हूँ आठ सौ किलोमीटर है, let us suppose करते हैं कि एट हंड्रेड किलोमीटर है, मैं गलत भी हो सकता हूँ बट मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ। अब ये मेज़रमेंट है ना हमारी, तो ये जो मेज़रमेंट है, अब ये वाले ज़ीरोज़ यहाँ पर सिग्निफिकेंट होंगे। तो अपने क्वेश्चन में ये देखना है कि ये वैल्यू ऑफ मेज़रमेंट दिया गया या आपको ऐसे ही पूछा हुआ। अगर ऐसे ही पूछा हुआ तो फिर रूल यूज़ ये वाला करना है, अगर ऐसे नहीं पूछा हुआ तो आपने फिर ये लगा देना है यहाँ पर। ओके, I hope कि आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ। भाई नेक्स्ट रूल है नंबर फोर्थ रूल। आस्ता आस्ता बच्चे अब हम डेसिमल पॉइंट तक पहुंच चुके हैं, तो अब हम डेसिमल पॉइंट की बात करने वाले हैं। अगर कहीं पर भी आपको डेसिमल पॉइंट नज़र आ गया, उस वक्त डेसिमल पॉइंट के राइट साइड, डेसिमल पॉइंट के राइट साइड और नॉन ज़ीरो डिजिट के, और सॉरी डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट साइड और नॉन ज़ीरो डिजिट के राइट साइड जो ज़ीरोज़ होंगे वो सिग्निफिकेंट होने वाले हैं। अगर क्वेश्चन में आपको डेसिमल पॉइंट दिया हुआ है उस वक्त ये वाले ज़ीरोज़ जो हैं ये सिग्निफिकेंट हो जाते हैं, ये आपने याद रखना है। चलिए कलर चेंज करते हैं थोड़ा सा भाई, हम ब्लैक कलर यूज़ करते हैं, बेस्ट कलर ना। तो आपने याद ये रखना है कि जिस वक्त कंसेप्ट के याद रखना है अपने बच्चों, कंसेप्ट ये कहता है कि all zeros to the right of non zero digit means four, यहाँ पर हम फोर को मान सकते हैं, but left to the decimal point, यहाँ पर जो ये पॉइंट आपको नज़र आ रहा है, ये वाला जो पॉइंट नज़र आ रहा है दिस डेसिमल पॉइंट, इसके लेफ्ट साइड जितने भी जीरोज़ होंगे सारे के सारे नॉन जीरो होंगे। यहाँ पर डेसिमल पॉइंट और फोर के बीच में दो जीरोज़ आते हैं, यहाँ पर ये सिग्निफिकेंट होने वाले हैं। इससे पिछले केस में हमने डेसिमल पॉइंट की कोई बात नहीं की थी, अब याद रखना है डेसिमल पॉइंट और नॉन जीरो डिजिट के बीच में जो जीरोस होते हैं वो भी सिग्निफिकेंट होते हैं। ओके, क्लियर हो गया बच्चे यहाँ तक। अब ये अच्छे से पढ़ लेना, राइट और लेफ्ट का कंसेप्ट याद रखना है आपने, ठीक है ना। There are five significant figures. Next rule बच्चे ये कहता है all zeros to the right of decimal points are significant. कहता है जितने भी डेसिमल पॉइंट के राइट साइड जीरोस होते हैं, ये याद रखना आपने। अभी राइट साइड का मतलब अगर ये डेसिमल पॉइंट है तो यहाँ पर मान लो फोर पॉइंट थ्री two zero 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 हो गए। तो ये जो ज़ीरोज़ हमारे पास आ गए, अच्छा हम ऐसे लिखते हैं बच्चे, ऐसे नहीं लिखते इसको, मैं लिखता हूँ four point zero zero zero. अभी डेसिमल पॉइंट के राइट साइड जितने भी ये ज़ीरोज़ हैं ये सारे के सारे सिग्निफिकेंट होंगे। ये आपने कंसेप्ट याद रखना है। नेक्स्ट कंसेप्ट बच्चे क्या कहते हैं, all zeros to the right of decimal point, जितने भी zeros right to the decimal point होंगे लेकिन left to the non zero digit होंगे वो नॉन सिग्निफिकेंट होंगे। अरे भाई ये क्या बोल रहे तू भाई, हमें कोई बात समझ में नहीं आई, तो बच्चे समझाऊंगा ना मैं यहाँ पर। ये यहाँ पर पॉइंट में कहता है लाइक this four point zero zero three है, तो फोर पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो थ्री है, बट यहाँ पर बच्चे ये समझनी है आपको, यहाँ पर अगर मैं आपको ये बात कहूँ तो ये तो यहाँ पर फोर Significant फिगर्स होंगे because four और थ्री के बीच में ज़ीरोज़ आ रहे हैं। अब ये रूल कहाँ फॉलो करने हैं आपने, ये जो रूल्स की हमने बात की है फाइव और सिक्स रूल कहाँ लगेगा, जब डिजिट ज़ीरो से स्टार्ट होगा, या हम कह सकते हैं यूनिट से स्टार्ट होगा, जब हम कह सकते हैं वन से छोटा होगा, उस समय ये वाले रूल लगाने लाइक this, हम इसकी बात कर रहे हैं। जैसे डेसिमल पॉइंट, इसके बाद ये जो ज़ीरोज़ हैं और ये नॉन ज़ीरो डिजिट के बीच में और डेसिमल पॉइंट के बाद जो right to the decimal point left to the बच्चे आ जाएगा आपका नॉन ज़ीरो डिजिट, इसके बीच में ये जो ज़ीरोज़ हैं ये नॉन सिग्निफिकेंट होने वाले हैं। कंसेप्ट बच्चे वही है, आपने याद रखना, चाहे डेसिमल हो चाहे ना हो, अगर दो नॉन ज़ीरो डिजिट के बीच में ज़ीरो हुए तो वो सिग्निफिकेंट होंगे। अगर बच्चे को नंबर ज़ीरो से स्टार्ट हम करते हैं, मान लो इस तरीके से है, उसके बाद पॉइंट हमने लगा दिया इस तरीके से थ्री मैंने लिख दिया ना, तो उस वक्त ये वाले ज़ीरो नॉन सिग्निफिकेंट होंगे। बट इसके बारे में क्या ख्याल है? और बच्चे आप मैं आपको एक और बता दूँ, right to the decimal, right to the decimal point and right to the right to the decimal point and right to the non zero digit, दो बच्चे बातें बोल रहा हूँ, right to the decimal point, right to the non zero digit, all zero are significant. ये दो ज़ीरो सिग्निफिकेंट होंगे बट ये दो ज़ीरो ना, ये जो ज़ीरोज़ हैं ये सिग्निफिकेंट नहीं होने वाले हैं। I hope कि आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। एक बार मैं फिर से रिपीट करूँ उन बच्चों के लिए जिनको अभी तक कन्फ्यूज़न होगी, तो बच्चे रिपीट ये मैं कह रहा हूँ आपको अपने ये माइंड में रखना है, माइंड में ये रखना है। दो बातें मैंने कही, जब कोई डिजिट वन से छोटा होता है, जब कोई डिजिट वन से छोटा होता है उस वक़्त जितने भी ज़ीरोज़ जो होते हैं डेसिमल पॉइंट के बाद और नॉन ज़ीरो डिजिट से पहले जितने भी ज़ीरोज़ हमारे पास होते हैं वो नॉन सिग्निफिकेंट होते हैं। दूसरी बात मैंने ये बोली है, right to the decimal point and right to the non zero digit जितने भी ज़ीरोज़ होते हैं वो सारे के सारे बच्चे क्या होते हैं, सिग्निफिकेंट होते हैं। अब ये कंसेप्ट याद रखना। अब मैंने बच्चे दो एग्जांपल्स आपके लिए रखी हैं, दो तीन एग्जांपल्स लाइक this, जैसे ये है one point six point double zero, तो बच्चे मैंने आपको कहा था ये right to the decimal point अगर हमारे पास होगा, और बच्चे यहाँ पर एक बात अब याद रखना, यहाँ पर आगे को नॉन ज़ीरो डिजिट आया ही नहीं है, अगर आता तब भी देखो बच्चे यहाँ पर ये था, ये पहली बात तो ये जो नंबर है ना, ये नंबर हमारा ज़ीरो से छोटा, वन से छोटा है ही नहीं है, तो यहाँ पर ये वाले ज़ीरो डेसिमल पॉइंट के बाद वाले ज़ीरो काउंट किए जाते हैं, तो Significant figure पाँच होंगे। अभी यहाँ पर वो जो मैंने अभी आपको समझाया, देखो यहाँ पर है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो, अभी ज़ीरो को हम छोड़ देंगे तो वन सिक्स वन थ्री तीन हमारे पास Significant फिगर्स आ गए। यहाँ पर मैंने जैसे अभी आपको समझाया, ये वाला ज़ीरो हमने स्किप करना बट ये वाला नहीं करना है, तो इस केस में फोर Significant फिगर्स हमारे पास होंगे।
ओके बच्चे, तो ये था हमारे पास Significant figures. अब हम चलते हैं MCQ के ऊपर, देखते हैं आपको कितना समझ में आया है। Significant figure of this, बताओ इसके Significant figure कितने हैं? 1.90 10 की पावर 11 के जी। तो बच्चे मुझे जल्दी से बताइए इसके Significant figures कितने होने वाले हैं। तो मैं आपको एक कंसेप्ट बता दूं, पावर्स में जो भी होगा हम उसको Significant figure में काउंट नहीं करेंगे, ये आपने बात याद रखनी है। तो यहाँ पर बच्चे कितने होंगे फिर 190, देर आर, सॉरी एक स्किप हो गया बच्चे, यहाँ से एक वर्ड स्किप है यहाँ पर, uh, आप यहाँ पर लिख सकते हो 5 की जगह 3 लिख दो। ओके, तो इसका राइट आंसर 3 होगा। ओके, मेरे से बच्चे यहाँ से स्किप हो गया तो इसका राइट आंसर 3 आ जाएगा। ओके, क्योंकि यहाँ पर 1 2 3, अब ये जीरो काउंट किया जाएगा क्योंकि right to the decimal point और right to the non zero digit वाला जीरो है, इसलिए इसको काउंट हम करेंगे। तो इधर 3 Significant figures हैं यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट है बच्चे Significant figure of this, मुझे बताओ इसके Significant figures कितने होंगे। अब मुझे लगता है बच्चे इसका आंसर 3 ही टिक करने वाले हैं, और आपको क्या लगता है कि यह 3 सही होगा? सोचो ज़रा बच्चे क्या 3 सही है। अगर आप ये देखो, मैंने इस ज़ीरो को छोड़ने के लिए कब आपको कहा था, एक तो डेसिमल पॉइंट होना चाहिए, दूसरा ये नंबर 0 1 से छोटा होना चाहिए, बट यहाँ पर तो 1 से छोटा नहीं है भाई। अब ये ज़ीरो जो है दो नॉन ज़ीरो डिजिट के बीच में आया, इसलिए सिग्निफिकेंट होगा। There are 4 significant figures, तो यहाँ पर बच्चे 4 Significant figures आपके पास होने वाले हैं। अब आपके लिए कोई सेल्फ टेस्ट, जैसा कि मैं हर बार बच्चे करता हूँ, आपने मुझे इसका Significant figures कमेंट में बताना है, इसका Significant figures कितना है, इसका Significant figures आपने बच्चे कमेंट में बताना है, और इसका भी Significant figures आपने कमेंट में बताना है। और कमेंट में बच्चे आपने ये भी बताना है कि ये वीडियो आपको कैसी लगी है, और मुझे प्लीज़ आपने बताना है कि सर और मुझे क्या करने की ज़रूरत है इस वीडियो के अंदर। अगर आपको अच्छे समझ में आ रहा है तो आप सपोर्ट कीजिए। Okay, thank you very much, have a nice day and thanks for watching my YouTube channel. Okay.